फ्रेंड्स welcome back, स्वागत है आप सभी का। तो इस चैनल पर हम आपको नेक्स्ट डे के लिए बताते हैं कि क्रूड ऑयल और USOIL में क्या लेवल्स रहेंगे और कौन सी चीज़ें हैं जो कि इंपैक्ट डालेंगी। तो शुरुआत कर लेते हैं कि 18 July 2024 को क्या रह सकता है क्रूड ऑयल और USOIL में। आपने पिछली वीडियो में भी देखा होगा, जैसे कि हमने आपको बताया था कि क्रूड ऑयल की इन्वेंट्री अगर घटती है तो उसका पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ेगा। और आप देख सकते हैं कि सुबह से हमने हमारा जो टेलीग्राम चैनल है उस पर भी आप, आपको अपडेशन दिया था। जो सबसे पहले सुबह जो एपीआई इन्वेंट्री का डाटा आया था वो नेगेटिव आया था और उसकी वजह से यहाँ पे क्रूड ऑयल में हमें अच्छा मूव ऊपर की ओर को देखने को मिला। दिन भर आप देख सकते हैं पूरी की पूरी कैंडल्स यहाँ पर ये यहाँ से लेकर के यहाँ तक जो है पूरी कैंडल्स जो हैं वो इतनी बढ़िया यहाँ पर पॉजिटिव कैंडल्स ही चली हुई हैं। और यहाँ पर यहाँ से आप देख सकते हैं क्रूड ऑयल की अगर हम बात करें और अगर हम USOIL की बात करें तो USOIL में भी आप देख सकते हैं कि USOIL में यहाँ पर यहाँ से सारी सारी कैंडल जो हैं ग्रीन चली हुई हैं। तो यहाँ पर उसका इम्पैक्ट रहा। और शाम को भी हमने आपको हमारे जो टेलीग्राम चैनल है उसके ऊपर अपडेशन दिया था, उसमें हमने आपको कहा था कि जो है पॉजिटिव मूव आ सकता है इसमें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तब से ग्रीन कैंडल्स बन रही हैं, तो बहुत ही बढ़िया मूव है। और यहाँ से अब हम नेक्स्ट डे के लिए भी बात कर लेते हैं कि क्या रह सकता है क्रूड ऑयल और USOIL में। और आपने हमारा अगर टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, आप उसे ज्वाइन कर लीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर फ़िलहाल जो है अच्छा मूव आ रहे हैं। और साथ ही नेक्स्ट डे यहाँ पर अगर आपने नेक्स्ट डे की वीडियो नहीं देखी है, जो डाटा वाली वीडियो हम डेली लेकर के आते हैं, तो यहाँ पर आई बटन में आपको वो वीडियो मिल जाएगी, आप उस वीडियो को ज़रूर देखा कीजिए, क्योंकि उससे हमें पता लगता है कि कौन से टाइम पर कुछ ब्लास्ट होने वाला है या फिर गिरावट हमें आने वाली है, कुछ भी होने वाला है। तो क्योंकि वो पर्टिकुलर डाटा होता है उसकी वजह से कुछ ऐसे जो है मूव्स आते हैं जिन जिनकी वजह से हमें सतर्क रहना चाहिए जिनके लिए, तो वो चीज़ें हमें प्रॉफिट भी दे सकती हैं, अच्छा डिसीज़न भी हमारा होता है। तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखिए यहाँ पर। और साथ ही अब नेक्स्ट डे भी हमारा जो हमने उस वीडियो में बता रखा है कि शाम को डाटा आ रहा है, यूनाइटेड स्टेट्स का डाटा आ रहा है, और वहाँ पर अगर यूनाइटेड स्टेट्स उस डाटा की वजह से उसमें गिरावट आती है डॉलर इंडेक्स में, तो उसकी वजह से यहाँ पे मजबूती हमें देखने को मिल सकती है क्रूड ऑयल और USOIL में। तो तो यहाँ पर उसकी वजह से मूव आ सकता है। बाकी यहाँ पर जो इन्वेंट्री आई है वो अच्छी खासा विड्रॉ हुआ है इन्वेंट्री का, जिसकी वजह से ये इंडिकेशन मिलती है कि डिमांड इंक्रीज़ हुई है, तो उसकी वजह से यहाँ पे पॉजिटिव मूव हमें देखने को मिल सकता है फिर से। तो यहाँ पे अब हम लेवल्स की बात कर कर लेते हैं। 6913 के ऊपर अगर ग्रीन कैंडल की वन आवर के टाइम फ्रेम पर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग अगर इस लेवल के ऊपर आती है तो नेक्स्ट टारगेट 6938 रहेगा। और इसके ऊपर भी अगर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर 6963 रहेगा। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर पूरा दिन भर यहाँ पर और पिछले दिन भी यहाँ पर काफ़ी टाइम तक यहाँ पे ग्रीन कैंडल्स रही हैं, तो छोटी-मोटी यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग ज़रूर होगी।
तो प्रॉफिट बुकिंग होने के बाद यहाँ पे फिर से ये ऊपर की ओर को मूव जा सक कर सकता है। तो ये लेवल्स हैं ऊपर की तरफ के लिए, जबकि डाउन साइड के लिए यहाँ पर ये लेवल है सिक्स ट्रिपल एट के नीचे अगर रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है वन आवर के टाइम फ्रेम पर, तो फिर हमारा नेक्स्ट टारगेट 6865 रहेगा। और उसके बाद अगर इसके नीचे भी अगर रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है तो उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट टारगेट यहाँ पे रहेगा, यहाँ पर नेक्स्ट टारगेट 6849 रहेगा। लेकिन आप डाटा के ऊपर भी ध्यान ज़रूर रखिए, अगर डाटा ऐसा आता है जो कि डॉलर इंडेक्स को मजबूत करता है तो उसकी वजह से यहाँ पे गिरावट आएगी, नहीं तो नहीं आएगी। तो यहाँ पर ये क्रूड ऑयल के लेवल्स हमने आपको बताए हैं। अब क्रूड ऑयल में जब आप ट्रेडिंग करते हैं तो लाखों हज़ारों में मार्जिन रखना पड़ता है, तो आपके लिए बेनिफिशियल है कि आप छोटी ट्रेडिंग भी कर सकते हैं जिससे वहाँ पर ट्रेड करें तो वो है USOIL. अगर आप USOIL में ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो आपके पास एक्सनेस का फॉरेक्स ट्रेडिंग अकाउंट होना चाहिए। तो एक्सनेस का फॉरेक्स ट्रेडिंग अकाउंट ओपन करना है आपने तो यहाँ पर आई बटन में आपको उसकी भी वीडियोस मिल जाएंगी, कैसे अकाउंट ओपन करना है, कैसे मनी ऐड करनी है, कैसे विड्रॉ करना है, तो आप उन वीडियोज़ को ज़रूर देखिए। और साथ ही यहाँ पर जो वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसमें भी आपको सबसे ऊपर एक्सनेस का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो यहाँ पर सिर्फ चार डॉलर से आप ट्रेडिंग कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पे आपको 24 घंटे में से 23 घंटे ट्रेडिंग कर सकते हो, मतलब कि जैसे आप mcx में ट्रेडिंग करते हो उससे ज़्यादा आवर्स आपको यहाँ पे मिलते हैं। साथ ही यहाँ गैप अप और गैप डाउन की समस्या भी नहीं होती और साथ ही दोस्तों यहाँ पर मूव्स हमें अच्छे से हमें समझ में भी आते हैं। और सैटरडे संडे को भी आप क्रिप्टो करेंसी में ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो मैं खुद सालों से इसका इस्तेमाल कर रहा हूँ, इसलिए मैं आपको हाईली रिकमेंड करता हूँ। दूसरे कहीं प्लेटफॉर्म है उनका यूज़ ना करें क्योंकि वो कहीं बैन भी हो चुके हैं। मैं आपको हाईली रिकमेंड करता हूँ कि आप एक्सनेस का यूज़ कीजिए। और साथ ही यहाँ पर जो है नंबर वन प्लेटफॉर्म ये बन चुका है एक्सनेस जो है, तो आप उसका यूज़ कीजिए। तो अब हम यहाँ पे नेक्स्ट बात कर लेते हैं USOIL की। तो USOIL में यहाँ पे 82.78 के ऊपर अगर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट टारगेट यहाँ पे 83.07 रहेगा। और इसके ऊपर भी ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट टारगेट 83.36 और इसके ऊपर भी ग्रीन कैंडल आती है तो 83.62 हमारा नेक्स्ट टारगेट रहेगा। और डाउन साइड के लिए यहाँ पर दोस्तों, यहाँ पर आप छोटा मोटा ट्रेड यहाँ पर ले सकते हैं। यहाँ पर अगर 82.46 के नीचे अगर रेड कैंडल की वन आवर के टाइम फ्रेम पर क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट टारगेट यहाँ पे 82.23 रहेगा। और दूसरा जो यहाँ पर टारगेट मैं आपके लिए सेट कर रहा हूँ वो है ये लेवल 81.93 का डाउन साइड के लिए। यहाँ पर क्योंकि डाउन साइड को यहाँ पर 83 81.97 आपके लिए नेक्स्ट टारगेट है डाउन साइड के लिए। डाउन साइड के लिए यहाँ पर इसके बाद ये तभी जाएगा अगर डॉलर इंडेक्स में मजबूती आएगी तो यहाँ पर डाउन साइड को ये मूव हो सकता है। तो दोस्तों ये हैं लेवल्स जो कि हमने आपको बताए हैं USOIL और क्रूड ऑयल के बारे में। I hope आपको ये वीडियोस पसंद आ रही हैं। अगर पसंद आ रही हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, till then have a nice day, good.